नमस्कार दोस्तों, आज देखिए निफ्टी फिफ्टी ने एक सौ उनतालीस पॉइंट गिरावट के साथ क्लोज हुई है और बैंक निफ्टी की बात करते हैं तो दो सौ छिहत्तर पॉइंट गिरावट के साथ बंद हुई है। और सुबह में मैंने क्या किया था कि कॉल सेल किया था, ठीक है, और गलती किया था वहाँ पर मैंने। इंडिया VIX से इतना हाई होने के बावजूद भी मैंने सिर्फ एक ट्रेड लिया और ट्राई कर रहा था कि देखता हूँ क्या होता है। इंडिया VIX से सुबह में अट्ठारह को क्रॉस कर चुका था, ठीक है। एक बार ये उन्नीस पे भी आया था, मुझे लग रहा है उन्नीस पे आया था, लेकिन क्या हुआ था कि आज ऑप्शन बायरों का दिन था, ठीक है। जो ऑप्शन बाइंग करते हैं, अगर मार्केट उनके थोड़ा भी सपोर्ट में जाती है तो उनका जो ऑप्शन का प्रीमियम होता है वो बहुत तेज़ी से फटाफट बढ़ता है और प्रीमियम गलता नहीं है जल्दी उनका प्रीमियम। अगर मार्केट उनके अगेंस्ट भी जाती है, उनके खिलाफ भी जाती है, तो उनका प्रीमियम जल्दी गिरता नहीं है। तो मुझे लग रहा था कि मार्केट गिरेगी, इसलिए मैंने पहला ट्रेड जो लिया था वो कॉल मैंने सेल किया था, ठीक है। इंडिया VIX को अगर आप यहाँ पर देखते हैं तो छः परसेंट सुबह में आठ परसेंट बढ़ा हुआ था। मैंने अपने मन में सोच के ही किया था कि सिर्फ एक ट्रेड में करूँगा, अगर प्रॉफिट आया तो ठीक है, लॉस आया तो भी ठीक है। तो चलिए अपने पोजीशन में देखते हैं कि क्या हुआ। तो यहाँ पर देखिए अड़तीस हज़ार छः सौ की कॉल ऑप्शन मैंने सेल किया था, कितने पे, एट्टी फाइव रुपीज़ पे, पचासी रुपये पे मैंने यहाँ पर सेल किया था और एक सौ चार रुपये पे मैंने इसको बुक कर लिया, जिसमें मुझे लॉस हुआ है आठ चार सौ इक्यासी रुपये का, ठीक है। उसके बाद मैंने कोई दूसरा ट्रेड नहीं लिया था क्योंकि इंडिया VIX भी अट्ठारह पे था और आज छः परसेंट बढ़ा भी था। अगर ये गिरा हुआ था होता, माइनस में होता या रेड में होता तो मैं और एक और ट्रेड लेने की कोशिश करता, लेकिन एक तो ये अट्ठारह उन्नीस पे था, दूसरे छः परसेंट बढ़ा हुआ था, इसलिए मैंने कोई दूसरा ट्रेड नहीं लिया और सोचा कि सेटअप बंद करो और घर जाने की तैयारी करो, ठीक है। तो इंडिया VIX जब सोलह सत्रह पे आए, पंद्रह पे आए या बीस के नीचे रहे तभी आप ऑप्शन सेलिंग करिए, लेकिन ऑप्शन सेलिंग उस दिन करिए जिस दिन ये रेड में हो, छः परसेंट बढ़ा हुआ हो, पाँच परसेंट चार परसेंट बढ़ा हुआ हो, तब ट्रेड मत करिए, ठीक है। Thank you.